गाउं में कोई अपरादी जब अपनी जेल में सजा काट कर गाउं में आता है तो उसे लेकर क्या रवया हुरता है भो लोग भो लोग उसके पास जाते हैं और उसे जानने की उत्कंटा रहती है कि जेल कैसी होती है जिनको खुद जेलने का डर होता है अब पटना से बढ़िया जगा क्या हो सकती है और आज हम लेख रहे हैं कि कई लोग जो जमानत पर चल रहे हैं जो गोटालों के आरेपी है जिनके उपर प्रस्टाचार के अरोब है ऐसे लोग उन लोगों से जाकर मिल रहे हैं जो सजा काट रहे हैं या जेल में से अनुभो ले करके आए है यह इस तरह एक दूसरे को बचाने में उसकी कोशिश कर रहे हैं तो आज मैं भी एक गारंटी देना चाहता हूं देदो देदो अगर उनकी गोटाले की गारंटी है तो मोदी की भी एक गारंटी है और मेरी गारंटी है हार गोटाले बात पर कारवाई की गारंटी हार चोर लुटे रे पर कारवाई की गारंटी है जिसने गरीब को लूटा है जिसने देश को लूटा है उसका हिसाब तो हो करके रहेगा गांधी परिवार के बेटे-बेटी का विकास करना हो तो फिर कॉंग्रेस को वोट दीजिए आपको मुलायम सीजी के बेटे का बला करना है तो फिर समाजवादी पांटी को वोट दीजिए अगर आप लालू परिवार के बेटे-बेटी हो के हो उनका भला करना चाहते हो, तो RJD को वोड़ दीजिए, आपको सरत पवार जी की बेटी का भला करना हो, तो आप NCP को वोड़ दीजिए, आपको अब्दुल्ला परिवार के बेटे का भला करना हो, तो आप National Conference को वोड़ दीजिए, आपको करना भी बेटे बेटियों, पोते पोतियों का भला करना हो, तो DMK को वोड़ दीजिए, आपको के चंदर से कर राव की बेटी का भला करना हो, तो आप BRS को वोड़ दीजिए, लेकिन, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, मेरे देश वाचियों मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको अपने बेटे का, अपनी बेटी का, अपने पोते का, अपने नाते का, अपनी नाती का, अगर आपको अपने परिवार के बच्चों का बला करना है तो आप भूट बाजपा को दीजिए